Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो करवा चौथ का व्रत आने वाला है, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि अगर अभी भी आप लोगों के मन में कंफ्यूजन है कि मैं कौन से कलर के कपड़े पहनूं, तो आज मैं ज्योतिषी के अकॉर्डिंग आप लोगों को बताने वाली हूं कि आप अपनी राशि के अनुसार कौन से रंग के कपड़े पहन सकती हैं ताकि आपको ज्यादा फल मिले। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल पाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो करवा चौथ के फर्स्ट की बात करें तो हिंदू धर्म में करवा चौथ व्रत का त्योहार महिलाओं के लिए बेहद ही खास माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को करवा चौथ व्रत रखा जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं सूर्योदय से पूर्व सरगी खाकर पूरे दिन निर्जला और निराहार रहकर पति की लंबी आयु की कामना करती हैं और रात के समय भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है। पति के स्वास्थ्य, दीर्घायु और निरोगी होने की कामना की जाती है। महिलाएं चंद्र दर्शन के बाद व्रत खोलती हैं। तो करवा चौथ को शास्त्रों में सौभाग्य वृद्धि का व्रत माना जाता है। ज्योतिषाचार्यों के ज्योतिष आचार्यों के अनुसार करवा चौथ के दिन राशि के अनुसार वस्त्र पहनने से वैवाहिक जीवन खुशहाल रहता है। तो 12 की 12 राशियों में जानेंगे कि किस दिन करवा चौथ के दिन आप कौन सा कलर पहन सकती हैं। अगर आपकी राशि मेष है तो मेष राशि की महिलाएं करवा चौथ के दिन गोल्डन रंग की साड़ी या लहंगा या सूट जो है सील कर वो पूजा कर सकती हैं, उनसे वो पहन सकती हैं कपड़े, तो वो शुभ है उनके लिए। अगर आपकी राशि वृषभ है तो आपको सिल्वर रंग के वस्त्र धारण करना शुभ माना जाता है। करवा चौथ के दिन अगर आपकी मिथुन राशि है तो हरे रंग का वस्त्र आप धारण कर सकती हैं। कर्क राशि के लिए लाल रंग शुभ माना जाता है और अगर आपका सिंह राशि वाले हैं तो लाल, ऑरेंज या गोल्डन रंग के वस्त्र आप लोगों के लिए शुभ माने जाते हैं। अगर आपकी राशि है कन्या राशि तो आप लाल, हरी या गोल्डन रंग की साड़ी पहन सकते हैं। तुला राशि की महिलाओं के लिए लाल, गोल्डन या सिल्वर रंग के वस्त्र धारण माने जाते हैं शुभ। वृश्चिक राशि के लिए लाल रंग सबसे उत्तम माना जाता है। इस दिन मैरून या गोल्डन रंग के कपड़े पहनकर भी पूजा कर सकते हैं। धनु राशि की महिलाओं के लिए आसमानी या पीले रंग के वस्त्र धारण करने की सलाह दी जाती है। मकर राशि वालों के लिए नीला रंग शुभ माना जाता है। कुंभ राशि वालों के लिए नीला या सिल्वर कलर के वस्त्र धारण करने शुभ माने जाते हैं और मीन राशि की महिलाओं के लिए पीले या गोल्डन कलर के कपड़े पहनकर पूजा करें। मान्यता है ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। तो इसी तरीके से करवा माता की जो आशीर्वाद है वो आप पर बने रहे, आप जो सदा सुहागन रहे, आपके पति का साया आपके सर पर हमेशा बना रहे। तो इसी आशीर्वाद कामना के साथ मैंने आप लोगों को यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है कि किस दिन आपको कौन से कलर के कपड़े पहनने, करवा चौथ के दिन किस राशि वालों को कौन से कलर के कपड़े पहनने हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।